ब्रेक के बाद आपका स्वागत है परदेश की आजादी के बाद बनी पहली नगर निगम में शुमार धरमशाला में प्लास्टिक खरीद के लिए चार केलेक्शन सेंटर बनाए जाएंगे इन कलेक्शन सेंटर्स पर 75 रुपाई किलो सिंगल प्लास्टिक खरीदा जाएगा, इसके लिए नगर निगम प्रशासन ने प्रियास आरम करते हुए टेंडर लगा दिये हैं प्रदेश की आजादी के बाद बनी पहली नगर निगम में शुमार धरमशाला में प्लास्टिक खरीद के लिए चार कलेक्शन सेंटर बनाए जाएगे इन कलेक्शन सेंटर्स पर 75 रुपए किलो सिंगल प्लास्टिक खरीदा जाएगा इसके लिए नगर निगम प्रशासन ने प्रयास अरम करते हुए टेंडर लगा दिये हैं शहर में जगा जगा बिक्रे प्लास्टिक के सही प्रबंदन के उदेश्य से निगम ने चार कलेक्शन सेंटर बनाने का ने ने लिया है ये चार प्लास्टिक कलेक्शन सेंटर भागसुनाग, चरान खट, नोर्बू लिंग का और शीला चौंक में होंगे जहां पर शेहरवासी घरों में एकत्रित प्लास्टिक को बेज कर कमाई कर सकेंगे शेहर को प्लास्टिक मुक बनाने और सुन्दरता को बहाल रखने के लिए निगम त्रशासन ने ये निर्ने लिया है नगर निगम धर्मशाला में मेर देवेंदर जगी ने कहा कि धर्मशाला नगर निगम में चार प्लास्टिक कलेक्शन सेंटर बनाने का निर्नेलिया है जिसमें टेंडर कर दिये गए हैं भागसुनाग, चरान खड, नोर्बू लिंका और शीला चॉंक में होंगे कोई भी ब्यक्ति सिंगल प्लास्टिक 75 रुपए प्रती किलोग्रांग की दर से प्लास्टिक खरीदा जाएगा अब ही हमने धर्मशाला कॉर्परेशन एरिया में चार हम लोगों ने प्लास्टिक क्लेक्शन सेंटर बनाने का प्रपोजर रखा है जिसमें हमने टेंडर कर दिये हैं और यह एक तो भागसुनाग में हुगा एक चरान खड में नौर्बलिंगा और शीला चौक पर यहां पर हमारे क्लेक्शन सेंटर होंगे और कोई भी ब्यक्ति अपना सिंगल प्लास्टिक जो है वहां भीज सकता है और हम से 75 रुपए केजी के साब से प्लास्टिक खरीदे किगे के ब्यादी ब्यक्ति एक प्लास्टिक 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 जो है खिए